इस वीडियो में हम जानेंगे आवला हमारे लिए कितना फायदे मंद है आवले जूस का सेवन कब और कितनी मात्रा में करना चाहिए आयुर्वेद में कुछ ऐसी चीजे बताई गई है जिनके नियमि सेवन से ना सिर्फ विभिन रोगों से मुक्ती मिलती है बलकि इससे तौचा भी युवा बनी रहती है आवले में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है यह आखो बालो और तौचा के लिए तो फायदे मंद है ही साथ ही इसके और भी कई फायदे है अक्सर आवले जूस के सेवन को लेकर कई लोग दूविधा में रहते है कि इसका सेवन कब और कितना करना चाहिए आवले के जूस को कब और कितनी मात्रा में पीना चाहिए सुभा खाली पेट आवला जूस केवल 10 मिली ग्राम ही ले बढ़ा कर 20 मिली ग्राम कर सकते है अम्रत समान है यह आँखों की रोशनी को बढ़ाने में सहायक होता है इसके लिए रोजाना एक चमच आवला के पाउडर को शहद के साथ लेने से लाभ मिलता है और मोत्याबीन की समस्या भी खत्म हो जाती है शरीर में गर्मी बढ़ जाने पर आवला सबसे बहतर उपाए है आवले के रस का सेवन या आवले को किसी भी रूप में खाने पर ये ठंडक परदान करता है आवले के रस को मिसरी के साथ दिन में दो तीन बार सेवन करने से काफी राहत मिलेगा चेहरे के दाग धब्बे हटा कर उसे खुबसूरत बनाने के लिए भी आवला आपके लिए उपयोगी होता है इसका पेष्ट बनाकर चेहरे पर लगाने से तोचा साफ चमकदार होती है और जुर्यां भी कम हो जाती है इन चीजों के साथ सेवन करने के फाइदे आवला कूटकर पेष्ट के रूप में तयार कर ले दो चमच आवला का गुदा और दो चमच शहद मिल जाकर सुबह शाम ले जुखाम नहीं होगा अगर है तो वह भी ठीक हो जाएगा छे साथ दिन तक खाली पेट एक चमच केवल आवला जूस पिए इससे पेट के कीड़े मरेंगे पेट साफ होगा जो डैबडीज की समस्या से जूज रहे वे लोग भी आवला जूस का सेवन कर सकते है आवला बलड शुगर को नियंतित रखने में कारगर है पेशाब में जलन हो तो खाली पेट आवला और शहद मिलाकर पिए राहत मिलेगी सफेद बालों को काला करने में आवला कारगर है नारियल के तेल में दो से तीन साबुत आवला रात में भीगो कर रखे वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सबस्क्राइब करना ना भूले.